दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूं एक Chinese horror movie जिसका नाम है BUNSHINSABA HIOCHI the earless. ये मूवी दो हज़ार इक्कीस में रिलीज़ हुई थी और इस मूवी में हमें काफ़ी एंटरटेनिंग और डरावनी चीज़ें दिखाई गई है। I am D B ने इस मूवी को five point four out of ten की रेटिंग्स दी है और ये काफ़ी फेयर रेटिंग है। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना क्योंकि ये मूवी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना क्योंकि आज की इस वीडियो में हम BUNSHINSABA HIOCHI the earless movie को समझते हुए इसके बारे में कुछ बात करने जा रहे हैं। और अब हम इसी के साथ चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी शुरू होती है You Mei नाम की एक लड़की को दिखाते हुए जो ब्रिज से नीचे कूदने वाली थी। You Mei की बहन ली मेई उसे ढूंढ रही थी और इससे पहले You Mei नीचे कूद पाती, ली मेई उसे बचा लेती है। इस सब के बाद ली मेई भी You Mei के साथ ब्रिज पर लटक जाती है और हमें पता चलता है कि You Mei को ऐसा लगता है कि वो किसी काम की नहीं और वो इस दुनिया पे बोझ है और इसलिए वो मरना चाहती है। खैर ली मेई You Mei को बचाने की पूरी कोशिश करती है पर एंड में वो दोनों ही पानी में गिर जाते हैं। पानी में गिरने के बाद दोनों बहनें एक दूसरे से अलग हो जाती हैं पर वो दोनों तैरकर किनारे पे आ जाती है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि You Mei ली मेई से बिल्कुल भी बात नहीं करती और वो वहां से चली जाती है। You Mei पूरे दिन इधर उधर घूमती रहती है और फिर रात के टाइम You Mei को रोड पर पड़ी हुई एक अजीब सी मिट्टी की गुड़िया मिलती है। गुड़िया को उठाते ही You Mei को अजीब आवाज़ें आने लगती है और उसे किसी लड़की की झलक दिखाई देती है। You Mei उस गुड़िया को अपने साथ घर ले जाती है क्योंकि You Mei का भी कोई भी इस दुनिया में नहीं था, बिल्कुल उस गुड़िया की तरह। घर पर पहुंचकर You Mei अपनी बहन से माफ़ी मांगती है पर ली मेई कुछ भी नहीं बोलती। You Mei अब गुड़िया को अपने कमरे में ले जाकर रख देती है और रात को उसे कुछ भयानक सपने आते हैं। You Mei को सपने में एक छोटी डरावनी बच्ची दिखाई देती है जो उसे बुरी तरीके से डरा देती है और You Mei जाग जाती है। You Mei अब सुबह काम पे जाती है और वो काम करती है एक टॉय डिजाइनिंग कंपनी में। You Mei की एक दोस्त होती है जिसका नाम होता है कोएजे और आज You Mei का बॉस You Mei को एक खिलौना डिजाइन करने का काम देता है। You Mei का बॉस उसे जीकी नाम की एक लड़की से भी मिलवाता है जो खिलौना डिजाइन करने में You Mei की मदद करेगी। You Mei अब काम पे बैठती है पर सब लोग You Mei के ब्रिज वाले इंसिडेंट के बारे में बात करते हैं। You Mei को इसके बाद पास के स्टोर रूम में से कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो जाके चेक करती है पर स्टोर रूम में कुछ भी नहीं होता। अब रात को सब लोग घर चले जाते हैं और You Mei काम कर रही होती है। उसे फिर से स्टोर रूम से कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं और जब वो जाके चेक करती है तो लाइट चली जाती है। You Mei को अब दो भयानक आत्माएं दिखाई देती हैं जिससे You Mei बुरी तरीके से डर जाती है पर वो आत्माएं बस दो लड़कियां थी जो You Mei को पकड़ लेती है।
You Mei के सामने अब आती है जीकी, जो You Mei को डराने के लिए आई थी। जीकी You Mei को अब धमकियां देती है क्योंकि जीकी को You Mei बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। पर तभी वहां पे कुएजे आ जाती है जो You Mei को बचाकर वहां से ले जाती है। सब लोग अब घर चले जाते हैं और जीकी अकेली रह जाती है। जीकी को अब कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटी फील होती है और तभी छत से एक फोटो नीचे गिरती है। वो फोटो बहुत ज़्यादा डरावनी होती है और तभी एक घड़ी में तीन मिनट की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। जीकी घड़ी को डर के मारे तोड़ देती है पर वो उल्टी गिनती नहीं रुकती। लाइट्स फ्लिकर होने लगती है और जीकी को स्टोर रूम में एक गुड़िया मिलती है जो डरावनी बातें बोल रही थी। जीकी को अब स्टोर रूम के अंदर से आवाज़ें आती हैं और जब वो जाके चेक करती है तो उसे मिलती है एक बहुत ही भयानक आत्मा जो इन the end जीकी को बुरी तरीके से मार डालती है। दूसरी तरफ हम You Mei की गुड़िया को देखते हैं जो हंस रही थी और इसका मतलब वो आत्मा गुड़िया से जुड़ी हुई है। अगले दिन You Mei को जीकी की मौत के बारे में पता चलता है और हमें यहाँ पे पता चलता है कि पुलिस को जीकी की लाश के पास से एक अजीब विंडमिल मिली थी। ऑफिस में सब लोग अब You Mei पे इल्जाम डालने लगते हैं जीकी की मौत का और You Mei परेशान होकर बाहर चले जाती है। अब कुएजे You Mei को संभालने के लिए आती है पर क्योंकि You Mei का मूड ठीक नहीं था तो वो कुएजे से लड़ाई कर देती है और You Mei बोलती है कि उसे कुएजे जैसी दोस्त नहीं चाहिए। अब रात को You Mei internet पे उस गुड़िया के बारे में सर्च करती है क्योंकि जब से वो गुड़िया घर में आई है तब से ही अजीब चीजें हो रही हैं। You Mei को पता चलता है कि वो गुड़िया थाईलैंड की Kuman Thong है जो एक खतरनाक भूतिया गुड़िया होती है। You Mei को पता चलता है कि वो गुड़िया अपने मालिक को खुश करने के लिए किसी की जान भी ले सकती है और उस गुड़िया को और ज़्यादा शक्तिशाली बनाने के लिए You Mei को अपना खून गुड़िया को पिलाना होगा। You Mei अब समझ जाती है कि ये गुड़िया उसकी रक्षा करेगी और इसलिए ही गुड़िया ने जीकी को मार डाला। You Mei अब गुड़िया को और ज़्यादा शक्तिशाली बनाने के लिए अपना खून उस पर गिराने वाली होती है पर तभी वहां पे ली मेई आ जाती है। अब ली मेई से बातें करते हुए You Mei का खून गलती से गुड़िया पे गिर जाता है और ये बात You Mei को पता भी नहीं चलती। और इस सीन में एक बार फिर से You Mei अपनी बहन को बुरा भला बोल देती है। कुछ देर बाद You Mei को कुएजे का वीडियो कॉल आता है और उनकी दोस्ती फिर से ठीक हो जाती है। कुएजे उस टाइम पे ऑफिस में होती है और अब You Mei को एक भयानक आत्मा कुएजे के पीछे दिखाई देती है। You Mei कुएजे को बचने के लिए बोलती है पर कुएजे को कुछ भी दिखाई नहीं देता। फोन अब अपने आप कट हो जाता है और You Mei को कुएजे की तरफ से बहुत सारे मैसेजेस आते हैं जिसमें लिखा हुआ होता है कि कुएजे को बचा लो। अब ये मैसेजेस किसने करे हैं ये हमें आगे पता चलेगा, तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना।
You Mei अब तुरंत ही ऑफिस की तरफ भागती है और दूसरी तरफ कोएजे को एक ब्लडी विंडमिल अपने पास मिलता है। अब छत से एक डरावनी फोटो नीचे गिरती है और घड़ी में तीन मिनट की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है, जिसके बाद कोएजे के पास आती है वही भयानक आत्मा। अब कुछ देर बाद You Mei ऑफिस पहुंचती है जहां पे लाइट्स फ्लिकर कर रही थी। ऑफिस में You Mei को एक प्रेजेंट मिलता है और जब वो उसे खोलती है तो उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि डब्बे में होता है कोएजे का कटा हुआ सर। You Mei समझ जाती है कि गुड़िया की आत्मा ने कोएजे को मार दिया, क्योंकि You Mei ने कोएजे को बुरा भला बोला था और इसका मतलब अब वो गुड़िया You Mei की बहन को भी मार देगी। You Mei अब तुरंत ही भागकर घर जाती है और वो गुड़िया को कूड़े में फेंक देती है, पर वो गुड़िया अगले ही पल वापस कमरे में आ जाती है। You Mei अब बुरी तरीके से डर जाती है और अब गुड़िया को गुस्सा आ जाता है क्योंकि You Mei ने उसे फेंकने की कोशिश करी। पूरे कमरे में भूकंप आ जाता है, You Mei के सारे खिलौने जिंदा हो जाते हैं और अब वो आत्मा बोलती है कि वो अब You Mei को नहीं छोड़ेगी और फिर डर के मारे You Mei घर से भाग जाती है। You Mei को अब समझ नहीं आता कि उसे क्या करना चाहिए और फिर वो कॉल करती है कुछ पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स को। अब कुछ देर बाद दो पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर, जिसमें होते हैं एक प्रोफेसर और एक प्रोफेसर का असिस्टेंट, वो दोनों घुसते हैं You Mei के घर में। उन दोनों के पास भूत पकड़ने वाले बहुत सारे साइंटिफिक टूल्स होते हैं और थोड़ी ही देर में उन्हें पता चल जाता है कि You Mei का घर हॉन्टेड है। You Mei अब उन दोनों को गुड़िया के पास ले जाती है और गुड़िया को देखते ही प्रोफेसर बताता है कि ये थाईलैंड का Kuman Thong है और इसके अंदर जॉर्ना नाम की एक आत्मा है। जॉर्ना एक छोटी लड़की की आत्मा है जिसे भगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि वो अपने विक्टिम को मार कर ही दम लेती है। अब क्योंकि जॉर्ना की आत्मा You Mei को मारना चाहती है तो You Mei को बचाने के लिए प्रोफेसर गुड़िया को एक बॉक्स में बंद कर देता है। उस बॉक्स से प्रोफेसर को पता चल जाएगा कि जॉर्ना के अंदर कितनी ज़्यादा एनर्जी है और उसे रोकना कैसे है। थोड़ी देर में ही जॉर्ना वहां पे आ जाती है और वो सब कुछ तबाह करने लगती है। जॉर्ना की ताकत इतनी ज्यादा होती है कि प्रोफेसर के यंत्र बेकाबू हो जाते हैं और सब लोग जाकर बेसमेंट में छुप जाते हैं। प्रोफेसर ये सब देखने के बाद समझ जाता है कि जॉर्ना को कोई इंसान नहीं रोक सकता क्योंकि जॉर्ना की ताकत हद से ज्यादा है, पर प्रोफेसर किसी और आत्मा को बुलाकर जॉर्ना को रोक सकता है। अब प्रोफेसर एक उइजा बोर्ड बनाता है और वो You Mei के साथ मिलकर बुलाता है बुनशिनशाबा की आत्मा को।
थोड़ी देर बाद लाइट्स फ्लिकर करने लगती है और अचानक ही एक एनर्जी प्रोफेसर और असिस्टेंट को दूर फेंक देती है। वो एनर्जी होती है ईविल जोरना की, जो अब टेबल पे क्रॉल करते हुए आती है You Mei को मारने के लिए। पर इससे पहले जोरना You Mei को मार पाती, बुनशिन शाबा वहां पे आ जाती है और वो You Mei को बचा लेती है। बुनशिन शाबा के लंबे बाल होते हैं, लंबे नाखून होते हैं और उसने लाल कलर के कपड़े पहने हुए थे। बुनशिन शाबा अब जोरना की आत्मा से लड़ने लगती है, पर जोरना अपना रूप बदल लेती है। जोरना अब बदल जाती है You Mei में, जिससे कंफ्यूजन हो जाती है कि आखिर असली You Mei कौन सी है। पर बुनशिन शाबा जोरना को पहचान लेती है और उसे एक लकड़ी के टुकड़े से स्टैब कर देती है। जोरना एक बार फिर से अपने असली रूप में आ जाती है और वो बुनशिन शाबा पे हमला कर देती है। जोरना बुनशिन शाबा की शक्तियां खींचने लगती है और बुनशिन शाबा हारने लगती है। पर तभी You Mei एक होली लिक्विड को जोरना पे डाल देती है, जिससे जोरना कमजोर पड़ जाती है और वो वहां से गायब हो जाती है। बुनशिन शाबा भी अब वहां से चले जाती है और इसके बाद प्रोफेसर बताता है कि जोरना की आत्मा कुछ दिन में ठीक हो जाएगी और फिर वो You Mei को मारने के लिए वापस आ जाएगी। अब यहाँ पे प्रोफेसर बताता है कि जोरना की एनर्जी बहुत ही ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा कि बुनशिन शाबा उसे अकेले नहीं रोक पाएगी और अब उन्हें एक ऐसी आत्मा को बुलाना होगा जो जोरना से ज़्यादा ताकतवर हो। और दोस्तों, वो ताकतवर आत्मा और कोई नहीं सादाको है। जी हाँ दोस्तों, रिंग मूवी वाली भूत जो सात दिन में लोगों को मार देती है, वो अब इस मूवी में आएगी You Mei को बचाने के लिए। अब सादाको वो बुलाने के लिए किसी को उसकी कर्स्ड वीडियो को देखना होगा ताकि वो इस दुनिया में आ सके, और ये काम करने के लिए You Mei मान जाती है। अब रात होती है और You Mei को अपने लिविंग रूम से कुछ आवाज़ें आती हैं। वो जाके चेक करती है जहाँ पे लाइट्स चली जाती है और उसे एक स्विंगिंग चेयर पे बैठी हुई मिलती है बुनशिन शाबा। पर यहाँ पे आता है ट्विस्ट, क्योंकि बुनशिन शाबा और कोई नहीं You Mei की बहन ली मेई होती है। You Mei को अब याद आता है कि असल में ली मेई ब्रिज से नीचे गिरने के बाद मारी गई थी, क्योंकि उसके मुंह में एक आयरन रॉड घुस गई थी और असल में उस हादसे के बाद से ही ली मेई की आत्मा अपनी बहन का ख्याल रख रही है। और ये सब जानने के बाद You Mei को अपनी गलतियों का एहसास होता है कि उसने अपनी बहन के साथ कितना ज़्यादा बुरा व्यवहार किया था। अब अगले दिन प्रोफेसर You Mei को एक अजीब सी मशीन सर पर पहना देता है और फिर You Mei देखती है सादाको की कर्स्ड वीडियो। वीडियो के बाद सादाको अपने कुएं से बाहर निकलती है और वो टीवी से निकलकर You Mei के पास आती है। लाइट्स फ्लिकर होने लगती है, पर इससे पहले प्रोफेसर सदाको को जोड़ना से मिलवा पाता, सदाको सब लोगों पे हावी हो जाती है, पर वहां पे अपनी बहन को बचाने के लिए आ जाती है बुनशिन शाबा।
BunshinShaba अब सादाको से लड़ने लगती है, पर ऐसा होना नहीं चाहिए था और इसलिए प्रोफेसर एक बड़ी सी मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करता है जिससे दोनों ही आत्माएं भाग जाती है। अब यहाँ पे खड़ी होती है एक नई दिक्कत, क्योंकि असल में जॉर्ना को मारने के लिए BunshinShaba और सादाको को दोस्ती करनी होगी ताकि वो मिलकर जॉर्ना को मार सके, पर अब वो दोनों एक दूसरे से आपस में लड़ने लगे हैं। प्रोफेसर अब यहाँ पे बताता है कि अब किसी इंसान को भूतों की दुनिया में जाना होगा और BunshinShaba और सादाको की लड़ाई को खत्म करना होगा ताकि वो दोनों जोड़ना को रोक सके। ये काम करने के लिए You Mei मान जाती है और फिर प्रोफेसर You Mei को दूसरी डायमेंशन में भेज देता है। You Mei successfully दूसरी डायमेंशन में चली जाती है और वो वहां पे खुद को देखती है, वो भी उस रात को जब You Mei को गुड़िया मिली थी। अब प्रेजेंट वाली You Mei अपने पास्ट को गुड़िया उठाने से मना करती है और हम समझ जाते हैं कि मूवी की स्टार्टिंग में You Mei को अपनी खुद की ही झलक दिखी थी। You Mei अब अचानक ही उस रात में पहुंच जाती है जब जॉर्ना ने कुएजे को मारा था और हमें पता चलता है कि You Mei ने ही खुद को मैसेज भेजे थे कुएजे के फोन से। मतलब आप लोग समझ रहे हो ना कि You Mei पास्ट में चली गई है और अब वो पास्ट में अपनी चीजों को सुधारने की कोशिश कर रही है ताकि वो जॉर्ना की आत्मा को रोक सके। खैर You Mei अपने पास्ट को सुधारने में फेल हो जाती है और फिर You Mei एक दूसरी जगह पर पहुंच जाती है जहां पे उसे बहुत सारी भयानक और डरावनी चीजें दिखाई देती हैं। इन the end You Mei पहुंच जाती है सादाको के कुएं के पास और वो कुएं के अंदर जाने की कोशिश करने लगती है, पर तभी जोड़ना वहां पे आ जाती है You Mei को मारने के लिए। You Mei को बचाने के लिए तुरंत ही उसकी बहन BunshinShaba वहां पे आ जाती है और एक बार फिर से जॉर्ना और BunshinShaba में लड़ाई शुरू हो जाती है। BunshinShaba फिर से हार जाती है और उस जगह पे आग लग जाती है जिससे You Mei को अपना पास्ट याद आ जाता है। हमें अब पता चलता है कि बचपन में You Mei के घर में आग लग गई थी और बच्चों को बचाने के चक्कर में You Mei के मम्मी पापा मारे गए थे और उसी दिन के बाद से You Mei और ली मेई एक साथ रहते हैं और वो एक दूसरे की मदद करते हैं। पर बड़े होने के बाद You Mei को ली मेई से नफरत होने लगी क्योंकि ली मेई ज़्यादा सक्सेसफुल थी You Mei से। ये सब याद आने के बाद You Mei अपनी बहन की मदद करने की कोशिश करती है और फिर वो किसी तरह सादाको से बात करने का तरीका ढूंढ लेती है, पर जोड़ना वहां पे भी आ जाती है You Mei को मारने के लिए। अब तभी You Mei को सदाको पकड़ लेती है और You Mei असली दुनिया में जाग जाती है। You Mei को अभी भी पता नहीं होता कि उसने सदाको और BunshinShaba की लड़ाई सुलझाई या फिर नहीं, और तभी सारी चीजें इधर उधर हिलने लगती है। सब लोग अब टेबल के पीछे जाकर छुप जाते हैं और वहां पे आ जाती है जॉर्ना। जॉर्ना अब सब लोगों पे अटैक कर देती है और फिर वो क्रॉल करते हुए बढ़ती है You Mei की तरफ। अब सबसे पहले वहां पे आती है सादाको, जो जॉर्ना को दूर फेंक देती है।
जॉर्ना अब सादाको की एक वूडू गुड़िया बना देती है और फिर वो सादाको के हाथ पैरों को तोड़ने लगती है, पर इससे पहले जॉर्ना जीत पाती वहां पे आ जाती है बुनशिन शाबा। बुनशिन शाबा अब सादाको को बचा लेती है और वो जॉर्ना को उठाकर पटक देती है। अब तीनों भयानक आत्मा आमने सामने होती है और तीनों में भयंकर लड़ाई शुरू हो जाती है। उन तीनों की एनर्जी इतनी ज़्यादा होती है कि प्रोफेसर उस एनर्जी का इस्तेमाल कर कर एक पोर्टल खोल देता है जो भूतों को असली दुनिया से बहुत दूर भेज देगा। उस पोर्टल में जॉर्ना जाने से बच जाती है, पर सदाको अचानक ही जॉर्ना को पकड़ लेती है और पोर्टल में कूद जाती है, जिससे जॉर्ना और सदाको दोनों ही असली दुनिया से बहुत ज़्यादा दूर चली जाती है। अब उस कमरे की भगदड़ की वजह से You Mei भी पोर्टल में फंस जाती है, पर बुनशिन चाबा अपनी बहन को पकड़ लेती है। पर इन the end You Mei अपनी बहन से माफ़ी मांगती है और वो पोर्टल के अंदर चली जाती है, जिसके बाद पोर्टल बंद हो जाता है और बुनशिन चाबा बच जाती है। अब कुछ देर बाद You Mei को किनारे पे होश आता है, जहाँ पे सब लोग उसके आसपास खड़े थे और ली मेई भी जिंदा थी। यहाँ पर हम लोग कंफ्यूज होते हैं, पर हम लोगों को पता चलता है कि You Mei कोमा में चली गई थी और You Mei को अब ऐसा लगता है कि वो इतनी देर से बस एक बुरा सपना देख रही थी और कुछ भी नहीं। मतलब जो पूरी मूवी थी वो बस You Mei का एक बुरा सपना था और मूवी इसी के साथ ख़त्म कर दी जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे दो थ्योरी है। पहली थ्योरी के हिसाब से You Mei पोर्टल से गुजरने के बाद एक दूसरी दुनिया में पहुंच गई जहां पे सब कुछ ठीक था और ली मेई जिंदा थी। दूसरी थ्योरी के हिसाब से You Mei डूबने के बाद कोमा में चली गई थी और फिर वो एक बुरे सपने में फंस गई थी। तो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कौन सी थ्योरी ज़्यादा सही लगती है। तो ये थी explanation BUNSHINSHABA hiochi the earless movie की। और दोस्तों ये जो hiochi the earless movie का नाम है ये इसलिए पड़ा है क्योंकि जो थाईलैंड का Kuman Thong होता है उसके कान नहीं होते और उसे hiochi the earless कहते हैं। असल में hiochi the earless का एक पूरा लेजेंड है जिसको मैं किसी और वीडियो में समझाऊंगा। मेरे Facebook page का लिंक, इंस्टा का लिंक, स्नैपचैट का लिंक और बाकी सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं। तो अगर आप लोग मेरे से जुड़ना चाहते हो तो आप लोग मेरे को बाकी जगह फॉलो जरूर कर सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर कर और चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमारा सपोर्ट जरूर करना, क्योंकि इससे हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.